Everyone welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। हिस्ट्री की दो क्लासेस हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। ये हमारी थर्ड क्लास है history of Jammu and Kashmir, जिसमें हम लोग हिस्ट्री ऑफ कश्मीर देख रहे हैं। आज हम लोग मिडिवल हिस्ट्री जो है वो कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। मिडिवल हिस्ट्री में हम लोगों ने हिंदू रूल ऑलरेडी कवर कर दिया है पूरा का पूरा, जिसमें आपको mind maps के थ्रू सारी की सारी डायनेस्टीज मैंने स्टोरी के थ्रू लिंक करवा के याद करवा दिए हैं, ठीक है। अगर आप लोगों ने वो दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले वो जाके देखिएगा, फिर आके ये नेक्स्ट क्लास अटेंड कीजिएगा। आज हम लोग मुस्लिम रूल जो था मिडिवल हिस्ट्री इन कश्मीर, ठीक है, तो वो हम लोग कवर करने वाले हैं, जिसमें हम लोग शाहमीर डायनेस्टी, चक डायनेस्टी, मुगल्स और उसके बाद हम लोग अफगान रूल के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये है पार्ट टू। पार्ट वन में हम लोग आ, हिंदू रूल जो था या हिंदू रूलर्स कह लो आप लोग, वो हम लोगों ने कवर किए थे, ठीक है। चलो आ जाओ एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूँ mind maps के थ्रू, ठीक है। वो रिवाइज करने से पहले इसकी पीपीटी आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी। Telegram चैनल पे हम लोग डेली क्विज भी अटेम्प्ट करवाते हैं, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। प्लस डेली करंट अफेयर्स के लिए आप इंस्टाग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, और अगर आप लोग JKPSC या फिर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर से हमारा ये एक्स वाला हैंडल ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी कोई क्यूरी हो या कोई डाउट हो तो आप इस ईमेल आईडी पे हमें बेझिझक भेज सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए आइए हिस्ट्री ऑफ कश्मीर हम लोग देख लेते, देख रहे थे। एंशिएंट हिस्ट्री हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं लेक्चर वन में, ठीक है, जिसमें महाभारत पीरियड, मौर्यंस, कुशंस, ये करकोटा डायनेस्टी, हर चीज़ हम लोग देख चुके थे, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने देखा था भाई मिडेवल हिस्ट्री अपनी, उसमें हम लोगों ने हिंदू रूल कल कवर किया था, जिसमें हम लोगों ने उत्पाला डायनेस्टी देखी, देन गुप्ता रूल देखा, देन लोहारा डायनेस्टी देखी थी, देन उसके बाद हम लोगों ने देवा डायनेस्टी पे ख़त्म कर दिया था हमारा लेक्चर, ठीक है। देवा डायनेस्टी के लास्ट में हमने जो देखा था भाई क्वीन कोटा रानी, जो लास्ट में प्रिंसेस बनी थी, तो उन्होंने सुसाइड कर ली थी। उसके बाद वहां पे क्या हुआ था, मुस्लिम डायनेस्टी एस्टेब्लिश हो गई थी। किसने की थी? शाह मीर ने, ठीक है। तो कैसे हुआ, क्या हुआ, चलो आयो कंटिन्यू करते हैं अब हमारी ये स्टोरी, ठीक है। शाह मीर डायनेस्टी देखेंगे, चक डायनेस्टी पढ़ेंगे, देन मुगल्स, देन उसके बाद अफगान एंड पठान रूल देखेंगे। उसके बाद कल हम लोग देखेंगे भाई मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री का जो लेक्चर है वो कल हम लोग देखेंगे, full fledged Sikh rule, clear. Dogra rule आपका कश्मीर जम्मू वाली जो आएगी उसमें हम लोग ये कवर करेंगे बिल्कुल आ, अच्छे से प्रॉपर तरीके से, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। देखो कल हम लोगों ने कहाँ खत्म किया था भाई, That is Deva Deva dynasty पे, ठीक है? देवा डायनेस्टी में क्या हुआ था भाई? रिंचन जो आया था, ठीक है? रिंचन को बुलाया गया था, प्लस एक और जो आपका था शाहमीर को बुलाया गया था, ये दो थे, ठीक है? रिंचन ने बाद में आके रामचंद्र को मार दिया था, जो सुहादेव का कमांडर था, ठीक है? तो उसको मार के इसने खुद अपना एस्टेब्लिश कर लिया था और उसकी ही बेटी से शादी कर ली थी, ठीक है? और उसने इस्लाम कबूल कर लिया था किसके कहने पे भाई? यस, बुलबुल शाह, सूफी सेंट बुलबुल शाह के कहने पे इन्होंने इस्लाम कबूल किया और सुल्तान सदरुद्दीन इनका नाम हो गया था, ठीक है? सुल्तान सदरुद्दीन, याद रखना ये, ठीक है? अब ये आपका पहला मुस्लिम रूलर कहलाता है, ठीक? ये चीज भी आपने याद रखना है। और लास्ट हिंदू रूलर हमने कौन सा देखा था? उदयन देव, जिसके साथ क्या की थी? शादी कर ली थी किसने भाई? कोटा रानी ने। कोटा रानी कौन थी? रिंचन की बीवी थी। और आ, आपका जो रामचंद्र था, ठीक है, रामचंद्र जो कमांडर था किसका? सुहादेव का, उसका आ, कमांडर था, उसकी बेटी थी कोटा रानी और सुहादेव का भाई था ये उदयन देव, उदयन देव। तो ये लास्ट हिंदू रूलर था आपका कश्मीर का। उदयन देव की जो चीफ क्वीन थी कोटा रानी, ये लास्ट थी जिसने रूल किया। इससे हो नहीं पाया, काफ़ी ऑड्स एंड ऑड्स आगे थे, हैवी हो गया था उसके लिए। उसने किंगडम को बचाने के लिए बहुत बेस्ट एफर्ट्स लगाए थे, बट हो नहीं पाया इनसे, तो इन्होंने सुसाइड कर ली थी। मैंने कल बताया था आपको रिंचन की एक कमांडर इन चीफ थे, कौन भाई? शाहमीर, ठीक है। जब ये इनकी हो जाती है डेथ, कोटा रानी की हो जाती है डेथ, तो शाहमीर ऑलरेडी क्या थे? रिंचन के मिनिस्टर थे। रिंचन ने इसको ऑलरेडी क्या बना रखा था? अपना मिनिस्टर बना रखा था। तो अब क्या किया शाहमीर ने? अपनी शाहमीर डायनेस्टी स्टार्ट कर ली, ठीक है। तो यहां से स्टार्ट हो जाता है हमारे पास क्या भाई? मुस्लिम रूल इन कश्मीर, ठीक है भाई। देखो अब आप बोलोगे सर रिंचन तो आ, मुस्लिम रूलर था, हमने अभी पढ़ा फर्स्ट मुस्लिम रूलर रूलर कौन था? रिंचन था। बट ये चीज याद रखना, रिंचन फर्स्ट रूलर था, वो पहले क्या था भाई आपका? बुद्धिस्ट था, उसके बाद इसने इस्लाम कबूला था, ये प्रॉपर तरीके से नहीं था। बट अगर हम लोग first independent, okay, first independent Muslim ruler of Kashmir बोलेंगे तो वो होगा सुल्तान शमसुद्दीन। क्लियर, याद रखना है आपने ये शाहमीर डायनेस्टी के थे ये कौन? सुल्तान शमसुद्दीन। ओके, सुल्तान शमसुद्दीन ये पहले फर्स्ट इंडिपेंडेंट मुस्लिम रूलर कहलाए जाते हैं। शाहमीरी डायनेस्टी ये फाउंड करी गई भाई शाहमीर के द्वारा। शाहमीर कौन थे? रिंचन के मिनिस्टर। क्लियर, याद रखना है, ये सभी चीजें कनेक्ट करके चलना है, ठीक है। सुल्तान शमसुद्दीन ये शाहमीरी के पहले रूलर, ठीक है, पहले रूलर कौन आए भाई आपके पास? सुल्तान सदरू सुल्तान शमसुद्दीन। शाहमीरी डायनेस्टी थर्टीन थर्टी नाइन से लेके कब तक चली थी, याद रखना है आपने ये थर्टीन थर्टी नाइन से लेके ये रही आपके पास फिफ्टीन सिक्सटी वन एडी तक।
ओके, ये टाइमलाइन भी आपने याद रखनी है, ठीक है, क्लियर, याद रहेगा। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या हुई भाई, आ, सुल्तान शमसुद्दीन जो है उन्होंने रूल करा 1342 तक, ठीक है, कितना, 1342 तक। उसके बाद आ जाते हैं कौन, that is Jamshed. Okay, Jamshid आ जाते हैं नेक्स्ट सक्सेसर इनके, जो 1342 से लेके 1343 तक काम करते हैं। कौन आ जाते हैं भाई, याद रखना है आपने, जमशेद 1342 से 1343 तक। देन अलाउद्दीन, ये तेरह सौ तैंतालीस से लेके तेरह सौ चौवंजा मतलब थर्टीन फिफ्टी फोर तक रहते हैं। जैनुल आबिदीन चौदह सौ बीस से लेके चौदह सौ सत्तर, ये पचास साल तक रूल करते हैं। यहाँ पे ये कुछ इंपॉर्टेंट वन है, इनके मैं नाम बता रहा हूँ आपको। नेक्स्ट आपके पास हैदर शाह आते हैं, चलो आओ एक एक करके आपको इनके बारे में बताते हैं, ठीक है भाई। शिहाबुद्दीन, ठीक है, नेक्स्ट जो आते हैं इनको आप लोग Lalit Aditya of medieval history भी कहते हैं, ठीक है। शाह मीर डायनेस्टी में शिहाबुद्दीन आते हैं, इनको आप लोग क्या कहते हैं, Lalit Aditya of medieval Kashmir, ठीक है भाई। इन्होंने जो है आपकी नेबरिंग कंट्रीज के साथ काफ़ी अच्छे रिलेशंस बनाए रखे थे और स्टार्टिंग में इन्होंने अपनी आर्मी जो है वो बाहर भेजी, कहाँ, फॉरेन्स भेजी, और वहाँ पे जाके इन्होंने जैसे सिंध हो गया, अफगान्स को इन्होंने डिफीट करा, पेशावर को डिफीट करा, काबुल को डिफीट करा, गजनी, कंधार, स्वाट, स्वाट के स्वाट वैली के कौन रूलर थे, शाहमीर, वहां पे भी जब दूसरी डायनेस्टी आ गई थी तो इन्होंने जाके वहां पे इनको भी हराया, ठीक है। नेक्स्ट मुल्तान, ये सभी जगहों पे जाके इन्होंने क्या किया था, अपना रूल शुरू कर दिया था, अपना झंडा गाड़ दिया था शिहाबुद्दीन ने। किसने, शिहाबुद्दीन, ये आपने नाम याद रखना है। कोटा भट्ट एंड उदयाश्री, ये दो इंपॉर्टेंट हिंदू मिनिस्टर्स थे इनके अंडर, क्लियर, शिहाबुद्दीन के अंदर थे कोटा भट्ट एंड उदयाश्री, ये दो हिंदू मिनिस्टर्स थे। आपको आ, मुस्लिम डायनेस्टी में ये चीज़ें याद रखनी है, पूछे जाती हैं ये, ठीक है भाई। और शिहाबुद्दीन ने फाउंड करे थे एक न्यू टाउन जिसका नाम रखा था शिहाबुद्दीन पुरा, शिहाबुद्दीन पुरा, जिसको आप लोग करंटली शादीपुर कहते हैं, शादीपुर कहा जाता है इसको, क्लियर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपके पास था भाई कुतुबुद्दीन, क्लियर, कुतुबुद्दीन, इनका रियल नाम था हिंडल, ओके, याद रखना है आपने ये, इनका नेक्स्ट रियल नाम था क्या भाई, हिंडल नाम था इनका, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट इवेंट जो यहाँ पे आ, आपको मेंशन करनी ही करनी है मैंने, क्या है भाई वो रिमार्केबल पर्सनैलिटी एक आए थे यहाँ पे, कौन, मीर सैयद अली हमदानी, ठीक है। ये इनके टाइम पीरियड में अराइव हुए थे कश्मीर में, कौन, मीर सैयद अली हमदानी। ये जो हैं मीर सैयद अली हमदानी, इन्होंने 700 सैयद साथ लाए थे आ, हमदान में, जगह हमदान थी, ठीक है। और यहाँ पे मिशनरीज एक्टिविटीज करके कश्मीर में इस्लाम फैलाया था, ठीक, क्लियर, याद रखना है।
मीर सैयद अली हमदानी। क्लियर। उसके बाद आ जाता है आपके पास भाई सुल्तान, ठीक है, सुल्तान, सुल्तान कुतुबुद्दीन, ओके, ये सक्सीड किए जाते हैं इनके बेटे के द्वारा, कौन भाई? सिकंदर, ठीक है, सिकंदर। सिकंदर जो है इनको कश्मीर का औरंगजेब भी कहा जाता है, ठीक है, कश्मीर का औरंगजेब भी कहा जाता है, ठीक है भाई। और ये पहले इंडियन रूलर थे जिन्होंने कश्मीर में अपना एबॉलिश किया था, क्या भाई? सती प्रथा, ठीक है, जो हिंदूज की सती प्रथा थी वो इन्होंने एबॉलिश की थी। सिकंदर, याद रखना है किसके बेटे हैं ये, सुल्तान कुतुबुद्दीन के। क्लियर, ओके। खानकाह मौला इन्होंने बिल्ड करवाया था, इनके ही रहने पे खानकाह मौला भी बिल्ड हुआ था। इंपॉर्टेंट वन जैनुल आबिदीन, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वन। इन्होंने 50 साल तक रूल किया था। इनकी एडमिनिस्ट्रेशन जो थी वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग थी, ठीक है, स्ट्रांग एडमिनिस्ट्रेशन के साथ इन्होंने काम किया। जैनुल आबिदीन जी ने 50 साल 1420 से लेके that is 1470 AD तक इन्होंने रूल करा था कश्मीर में, ठीक है। सुल्तान जैनुल आबिदीन जिनको बडशाह भी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है भाई? बडशाह। और इनकी जो पॉलिसीज होती थी वो क्या होती थी? रिलीजियस टॉलरेंस होती थी। क्लियर, याद रखना है आपने, रिलीजियस टॉलरेंस इनकी पॉलिसीज हुआ करती थी, ठीक है। अब मेन इंपॉर्टेंट चीज जो इनको क्या कहा जाता है, बडशाह। बडशाह का मतलब क्या होता है? That is great सुल्तान, ठीक है। और कभी कभी इनको अकबर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है, एग्जाम में आता है, याद रखना है ये Badshah great sultan and Akbar of Kashmir Zainul Abidin, ठीक है। कितने साल उन्होंने रूल करा? 50 साल, 1420 से लेके 1470 एडी तक, ठीक है भाई, क्लियर है। अब इन्होंने क्या क्या चीजें रिकनकर करी थी, ठीक है भाई, अपनी ह्यूज आर्मी लेके गए और जैसे पंजाब का रीजन था, वेस्टर्न तिब्बत का रीजन था, लद्दाख थी, बाल्टी रीजन, कुल्लू था, ओहिंद जिसको हजारा कहते हैं आप लोग, तो ये सभी चीजें इन्होंने रिकनकर की थी, दोबारा से इन्होंने जीती थी, ठीक है। ये आपने याद रखनी है रिगार्डिंग सुल्तान जैनुल आबिदीन, ठीक है, जिनको अकबर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, शेरिफ ऑफ मक्का, ठीक है, शेरिफ ऑफ मक्का जो आपके किंग थे जिलान के और इजिप्ट के, वो उनको गिफ्ट्स वगैरह भेजा करते थे, ठीक है। शेरिफ्स ऑफ मक्का, ये जिलान के और इजिप्ट के जो किंग्स थे वहां से इनको ये गिफ्ट्स वगैरह भेजा करते थे सुल्तान जैनुल आबिदीन को, ठीक है। ये चीजें भी आपने याद रखनी है, ठीक है। और उस टाइम पे एम्बेसीज का एक्सचेंज हुआ करता था, गिफ्ट्स वगैरह का एक्सचेंज हुआ करता था, जैसे कि ग्रेट सुल्तान्स हुआ करते थे, रूलर थे सिंध के, बंगाल के, तिब्बत के, गुजरात के, मालवा के, दिल्ली के, ये आपस में गिफ्ट्स वगैरह भी एक्सचेंज करते थे और अपनी स्टेट्स में, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन में इनकी एम्बेसीज वगैरह भी हुआ करती थी, ठीक है भाई, ये आपने याद रखना है। और इन्होंने एक रॉयल किचन खोला था हिंदू पिलग्रिम्स के लिए, कहां पे? रैनावाड़ी में, जिसका नाम है आज की डेट में जोगी लंकर श्रीनगर में ये देखने को आपको मिलता है, ठीक है। इन्होंने तीन जगहें भी अपने टाउन्स भी हैं फाउंड करी थी, जैनापुर, जैनापुट एंड जैनगिरी, ओके।
यस, ये मेंशन किया हुआ होगा यहाँ पे, हाँ बिल्कुल मेंशन है भाई, ठीक है। यहाँ से स्टार्टिंग से आता हूँ मैं यहाँ पे। ओके, अभी मैंने आपको क्या बोला था, इन्होंने पहली चीज़ क्या की थी, रॉयल किचन स्टार्ट किया था हिंदू पिलग्रिम्स के लिए, ठीक है। आ, क्या नाम रखा था भाई इसका, दैट इज जोगी लंका, जो अभी प्रेजेंटली आज की डेट में श्रीनगर में है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये जो है आपके, इन्होंने काफ़ी सारे लॉज बनाए जिसमें आपकी कॉपर की प्लेट्स थी उनके ऊपर इनग्रेव किए जाते थे इनके अपने खुद के पब्लिकली साइंस जो पब्लिक प्लेसेस पे ये लगाते थे, ठीक है भाई। और इनके जो मैंने आपको पहले ही बोला, कोई भी पॉलिसी इनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन जो थी इनकी, वो काफ़ी लिबरल ट्रीटमेंट देती थी, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो, ये ठीक है। ये एक ऐसे इकलौते रूलर थे जो हर एक को इक्वल ट्रीटमेंट दिया करते थे। अब इससे पहले जो जजिया टैक्स हुआ करता था तो वो इन्होंने यहाँ पे एबॉलिश कर दिया। अब जजिया क्या है, ये एक टैक्स होता था जो हिंदूज को देना पड़ता था, ठीक है भाई। तो ये यहाँ पे इन्होंने इसको एबॉलिश कर दिया, ठीक है। अब जैनुल आबिदीन जी ने यहाँ पे स्पेशल अटेंशन दी थी किसको, एग्रीकल्चर को, क्लियर है भाई, याद रखना। यहाँ अगर पहले की बात करें, हमारी जो लैंड थी वो आ, कितने प्रतिशत प्रोड्यूस करती थी एग्रीकल्चर का, वन फोर्थ, तो अब यहाँ पे क्या हो गया, वन सेवंथ हो गया था, ठीक, ये भी आपने याद रखना है। और सुल्तान जैनुल आबिदीन ने इरिगेशन कैनाल्स भी यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करवाए थे, इरिगेशन कैनाल्स ये भी आपको, और उन्होंने ब्रिजेस बनवाए, डग कैनाल बनाए इस इरिगेशन के लिए, ये सभी चीजें भी इन्होंने अपने टाइम पे बनवाए थे, ठीक है। और इनके ही टाइम पे महाभारत और कल्हाना की राज तरंगिणी को क्या किया गया था भाई, ट्रांसलेट किया गया था पर्शियन में, ठीक है, जैनुल आबिदीन के टाइम पे, ठीक है। अब कैनाल्स की बात की थी, मर कैनाल है, पोहरू कैनाल है, काकापुर कैनाल है, अवंतीपुर कैनाल है, जैनागिर कैनाल है, ये सभी कैनाल्स आपकी सुल्तान जैनुल आबिदीन जी ने स्टार्ट करवाई थी, ठीक है, ये आपने याद रखना है। अब इनका जो इंटरेस्ट था वो काफी ज्यादा था आर्ट एंड क्राफ्ट्स पे, तो इन्होंने इनवाइट किए थे क्राफ्ट्समैन, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से, सेंट्रल एशिया से, कि भाई यहाँ पे आओ, यहाँ पे क्राफ्ट्स सिखाओ हमारे जो यहाँ के लोकल लोग हैं, ठीक है। तो क्राफ्ट्स अगर मेनली देखा जाए किसने यहाँ पे इंट्रोड्यूस कराई, तो जैनुल आबिदीन जी ने, ठीक है। और इन्होंने ही पश्मीना शॉल जो तिब्बत से लाई गई थी यहाँ हमारे कश्मीर में, इन्होंने ये इंट्रोड्यूस करवाई थी पश्मीना शॉल्स। इन्होंने ही इंट्रोड्यूस कराई वुडन आर्किटेक्चर, जिसको आप वुड कार्विंग कहते हैं, जिसको जीआई टैग भी मिल चुका है, ठीक है, जीआई टैग भी मिल चुका है, क्लियर, याद रखना है। ये ग्रेट पैट्रॉन थे किसके, आपके आर्ट एंड लिटरेचर के। तो इनके ही टाइम पे अभी मैंने आपको बताया राजतरंगिणी और महाभारत को जो ट्रांसलेट किया गया था किसमें भाई, आपका संस्कृत से पर्शियन लैंग्वेज में, ठीक है भाई। महाभारत है, रामायण है, राजतरंगिणी आपकी जो पंडित कल्हाना की है, ओके, पंडित कल्हाना की जो बुक थी जिसमें से हमने हमारी हिस्ट्री की मेन सोर्स है ये, तो ये सभी इन्होंने ट्रांसलेट करवाई थी पर्शियन में, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें मैं आपको लेक्चर वन में जब बेसिक समझाया था तो वहाँ पे आपको मैं बहुत प्यार से अच्छे से समझा चुका हूँ। वो एक तभी मैंने बोला भाई अगर आप लोग सीधा ये लेक्चर देख लें तो मत देखिए, स्टार्टिंग से कनेक्ट करके चलोगे तो हिस्ट्री कभी नहीं भूलोगे आप। क्लियर है? चलो अब चलते हैं भाई नेक्स्ट, ठीक। इन्होंने काफ़ी स्कूल्स खोले, कॉलेजेस खोले ताकि जो हमारे यहाँ के लोकल्स हैं उनमें नॉलेज स्प्रेड कर सकें ये, ठीक है। इन्होंने डिस्पेंसरीज खोली, ठीक है, काफ़ी सारे हकीम और वैद्य, ठीक है, इनको भी इन्होंने एम्प्लॉय किया कि भाई जो हकीम होते हैं, वैद्य होते हैं, देसी, जिसको आप लोग देसी डॉक्टर बोलते हैं या बाबा होते हैं जो जड़ी बूटी वगैरह देते हैं, वो हकीम हो गए, वैद्य वगैरह, ये इन्होंने काफ़ी एम्प्लॉय किए और डिस्पेंसरीज वगैरह भी इन्होंने खोला। इन्होंने ये एक ग्रेट बिल्डर थे, इन्होंने ही एक न्यू सिटी फाउंड की थी जिसका नाम था नौशहर, जो अभी एक पार्ट है इस सिटी का, ठीक है, नौशहर, नौशहरा आपने नाम सुना होगा, तो इन्होंने ही फाउंड की थी। इन्होंने ही फाउंड की जैनापुर, जैनाकोट एंड जैनागिर, याद रखना है। ये पहले ऐसे थे जिन्होंने कश्मीर का पहला वुडन ब्रिज बनवाया था, जैना कदल, क्लियर, याद रखना है आपको, Zaina Kadal, first wooden bridge at Srinagar जिसका नाम है जैना कदल, क्लियर, याद रखना है। इन्होंने ही आर्टिफिशियल आइलैंड वुलर लेक पे बनवाया था जिसका नाम है जैना लिंक, ये आज की डेट में भी है, याद रखना है, जैना लिंक, क्लियर है भाई। सुल्तान जैनुल आबिदीन की मृत्यु हो जाती है भाई 1470 में। अभी मैंने बोला था आपको 1420 से लेके ये 1470 एडी तक रूल करते हैं, कितने साल, 50 साल, ठीक है। इनको अकबर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। तो काफ़ी लोग दुखी भी हुए यहाँ पे, तो बट क्या करें, जो होनी है होनी को तो कोई टाल नहीं सकता, तो ये चल बसे। अब क्या हुआ, ये सुल्तान जैनुल आबिदीन जो है ये अब चल बसे, ठीक है। जब इनकी हो जाती है मृत्यु, ठीक, क्या हो जाती है भाई, इनकी हो जाती है मृत्यु। तो श-, आ, उसके बाद क्या होता है, आ, शाहमीर डायनेस्टी जो है ये कंटिन्यू करती है काम आपकी फिफ्टीन सिक्सटी वन तक। कब तक? 1651 तक। शाहमीर डायनेस्टी के लास्ट रूलर आते हैं आपके पास कौन भाई, that is Habib Shah. Okay, Habib Shah आपके पास पहुंचते हैं लास्ट रूलर इस डायनेस्टी के। हबीब शाह के रेन में ही जो मुगल एम्परर है अकबर, वो अपने मिलिट्री चीफ कारा बहादुर से, क्या कारा बहादुर जो है उनके साथ साथ यहाँ पे आके अटैक करते हैं। बट हबीब शाह का जो मिनिस्टर होता है गाजी चक, वो मुगल आर्मी को डिफीट कर देता है। क्लियर, याद रखना है आपने। मुगल एम्परर अकबर जो है वो अपनी आर्मी चीफ को लेके, आर्मी चीफ उनका कौन होता है, कारा बहादुर, वो यहाँ पे आके अटैक करते हैं कश्मीर पे शाह मीरी डायनेस्टी के टाइम पे।
बट जो हबीब शाह का रूलर होता है, मिलिट्री कमांडर होता है, वो कौन? गाजी शाह चक गा, गाजी चक, ठीक है? कौन? गाजी चक, नाम याद रखना है आपने ये। तो ये काफ़ी पावरफुल बंदा होता है, ये उनको हरा देता है कहाँ पे? राजौरी में, याद रखना है आपने, राजौरी में। तो गाजी चक जो है वो काफ़ी पावरफुल बन जाता है, तो वो हबीब शाह को हटा देता अपने रास्ते से, मतलब इसको चल भाई अब तू निकल यहाँ से, क्योंकि ये अब वीक हो गया होता है। तो गाजी चा गाजी चक जो है ये अपनी डायनेस्टी फाउंड कर लेता है। क्लियर? यहां से कनेक्ट कर लीजिएगा भाई, ठीक है, गाजी चक। अब आ जाती है हमारे पास next one is that is Chak dynasty. कौन आ जाते हैं भाई? चक डायनेस्टी। क्लियर है? फाउंड कौन करता है इसको? नसीरुद्दीन मोहम्मद गाजी शाह चक। पूरा नाम याद रखना, शॉर्टकट में गाजी चक तो आप लिख देते हो, कभी कभी एग्जाम में आपसे एग्जामिनर फुल नाम दे देगा नसीरुद्दीन मोहम्मद गाजी शाह चक, तो आप वहां कंफ्यूज हो जाएंगे। तो ये डायनेस्टी आपकी चलती है भाई 1555 से लेके 1561 तक, ठीक है। ये 1561 तक कौन रूल करता है आपका? गाजी शाह चक, जिसने ये फाउंड करी। बट अगर डायनेस्टी की बात करूं मैं आपसे, तो ये आपकी 1555 से लेके 1586, यस 86 एडी तक ये आपकी जो चक डायनेस्टी है वो रूल करती है। चक रूल बिगिन कब होता है आपके पास भाई? यस, कश्मीर में बिगिन हो जाता है भाई 55 से, 55 से लेके 61 तक आपका कौन रूल करता है भाई? That is Ghazi Shah Chak. Ghazi Shah Chak, इन्होंने ही फाउंड करी है आपकी Ghazi Shah, that is Chak dynasty. Chak rule जो है मेनली बिगिन होता है इनके बाद, जब 61 तक तो ये रहते हैं, तो यहां से ये स्टार्ट होता है, लास्ट में ये चलता है 86 तक, ठीक है, जब मुगल एम्परर आपका कश्मीर पे जाके अटैक कर देता है। क्यों अटैक करता है, कौन अटैक करवाता है, ये सभी चीजें हम लोग आगे वन बाय वन देखेंगे, ठीक है। ये चलो, अब मेन क्या चीज है भाई, जो गाजी चक था वो कश्मीर में आया था ड्यूरिंग किसके टाइम, तो ये सुहादेवा के टाइम पे, हमने सुहादेवा के बारे में पढ़ा था, उस टाइम पे आया था। तो जो ये चक्स हैं ये बेसिकली बिलोंग करते हैं दर्द से, कहां से? दर्द टेरिटरी, कहां की? गिलगित हुंजा की। तो ये दर्द टेरिटरी के हैं बेसिकली, तो जो गिलगित हुंजा एरिया में पड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये किस टाइम पे आके सेटल हुए थे? That is Shah Mir के टाइम पे, ठीक है, शाह मीर के टाइम पे आके यहाँ पे ये सेटल हो गए थे, ठीक है। अब क्या होता है भाई, हाँ, इनके ही टाइम पे याद रखना है आपने ये आ, मुगल रूलर जो बाबर हो गया, हुमायूं हो गया, इन्होंने यहाँ पे काफी अटैक्स किए थे, ठीक है। बट यहाँ पे जो आपके चक डायनेस्टी थे वो काफ़ी स्ट्रांग थी, इन्होंने यहाँ पे इनको सक्सेसफुली रेजिस्ट किया, डिफीट कर दिया मुगल्स को, दोबारा से मुगल्स वापस चले गए, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास जो इंपॉर्टेंट रूलर आ जाते हैं भाई वो है यूसुफ शाह चक, ठीक है। इनके जो फादर अली शाह चक के बाद रूल करते हैं आपके बाद कौन भाई? यहाँ यूसुफ शाह चक, यूसुफ शाह चक। ये जो हैं आपके पास, आ, इनकी शादी होती है हब्बा खातून से, ठीक है, याद रखना है आपने, हब्बा खातून। और ये आ, पोइटिस थी, ठीक है, पोइटिस थी। तो ये पोइट्री दोनों को बड़ी अच्छी से पसंद थी और ये रंगीन माहौल वाले थे। इनको जो है ब्यूटीफुल प्लेसेस पसंद हुआ करती थी, हॉलीडे रिजॉर्ट्स पसंद हुआ करती थी। इन्होंने ही ब्यूटीफुल प्लेसेस को बनाया, जैसे कि गुलमर्ग है आपके पास, सोनमर्ग है, ठीक है, गुलमर्ग है, सोनमर्ग है, और हॉलीडे रिजॉर्ट्स बनवाए यहाँ पे इन्होंने कि भाई छुट्टियों में लोग आए यहाँ पे रहें, ठीक है भाई। यूसुफ शाह जो है इन्होंने थ्रोन को कश्मीर में काफ़ी अच्छे से स्ट्रेटेजिकली डिफीट करा यहाँ पे लोगों को। बट अब यहाँ पे क्या होता है, अकबर बुलाते हैं किसको, यूसुफ शाह चक को। किसको, यूसुफ शाह चक को अकबर बुलाता है दिल्ली में कि आओ हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे स्ट्रेटेजिकली इसको हराया गया, वैसे इसको मुगल्स हरा नहीं सकते थे, ये आपने याद रखना है, चक डायनेस्टी के जो यूसुफ शाह चक थे, ठीक है। इनको अब क्या होता है, यूसुफ शाह चक को कौन बुलाता है भाई, अकबर बुलाता है, ठीक है, ये अच्छे से सुनना भाई। अकबर बुलाता है कहां पे, दिल्ली के, आओ भाई हम लोग को कुछ बात करेंगे। दिल्ली तो बुलाया, बट यहां से इसको दिल्ली लेके नहीं गए, यहां से ले गए इसको सीधा बिहार, ठीक है, बिहार लेके गए और बिहार में जेल में कैदी कर दिया और वहां पे इसको कर दिया कैद करके मार दिया बंदे को। क्लियर, यूसुफ शाह चक, ठीक है भाई। उसके बाद जब इसको मार दिया गया तो इसके बाद आपके पास कौन आता है भाई, इनका बेटा, that is Yaqub Shah Chak, last ruler of Chak dynasty, that is Yaqub Shah Chak, ठीक है, लास्ट रूलर बनते हैं। तो ये भी मुगल आर्मी को काफ़ी ज़्यादा रेजिस्ट करते हैं, डिफीट कर पाते हैं, बीच बीच में हो जाता है। बट इनका जो आ, आर्मी कमांडर होता है कासिम खान, तो वहां पे जब चलती है एक लास्ट वॉर, वहां पे ये मुगल रूल जो है इनको हरा देता है। किसको, याकूब चक को, याकूब शाह चक को। याकूब शाह चक कौन हुआ, यूसुफ शाह चक, जिसको अकबर ने दिल्ली बुलाया, दिल्ली नहीं लेके के बिहार में जेल में डाल दिया, वहां पे इसको मार दिया जाता है। 1586 में कासिम खान हरिपुर में आके मुगल आर्मी की तरफ से यहाँ पे इनको मार देता है और आ, अपना झंडा गाड़ देते हैं। कौन, मुगल्स। यहां से शुरू हो जाता है आपके मुगल्स का रूल। मुगल्स का रूल कहां से कहां शुरू होता है भाई, 1586 से लेके 1773 तक। अभी हम लोग आगे मुगल्स के बारे में पढ़ेंगे। चक डायनेस्टी के बारे में समझ आई, गाजी शाह चक ने फाउंड करी इसको, ठीक है, इंपॉर्टेंट वन। आ, उसके बाद गाजी शाह चक का पूरा नाम अगर मैं बोलूं आपको तो भाई नसीरुद्दीन मोहम्मद गाजी शाह चक, ठीक है भाई। ये दर्द टेरिटरी के थे, गिलगित हुंजा एरिया के, ठीक है। इनके टाइम पे मुगल रूलर बाबर और हुमायूं ने यहाँ पे कश्मीर को एनेक्स करने की कोशिश की, बट नहीं कर पाए, हार गए, ठीक है। यूसुफ शाह चक आते हैं नेक्स्ट, वो काफी अच्छे हैं। इन्होंने यहाँ पे गुलमर्ग, सोनमर्ग, यहाँ पे हॉलीडे रिजॉर्ट बनाए। हब्बा खातून से शादी की यूसुफ शाह चक ने। यूसुफ शाह चक को अकबर बुलाता है दिल्ली, आओ भाई हम लोग बात करेंगे। दिल्ली की बजाय उसको बिहार लेके जेल में डालते हैं, वहां पे उसकी हो जाती है डेथ, उसको मार दिया जाता है। उसकी डेथ के बाद यहाँ पे उसका बेटा आता है याकूब शाह चक, नाम याद रखना है आपने, कौन आता है भाई, याकूब शाह चक। याकूब शाह चक जब लास्ट में आते हैं यहाँ पे तो ये लास्ट रूलर हैं आपके चक डायनेस्टी के, याकूब शाह चक, ना या नाम याद रखना है।
वहाँ क्या होता है आपका कासिम, ओके, कासिम खान ये आता है भाई मुगल आर्मी की तरफ से, ठीक है, मुगल आर्मी की तरफ से आता है कासिम खान, जो वॉर होता है हरिपुरा में। तो यहाँ पे ही मुगल एम्परर का या मुगल रूल का यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट हो जाता है कश्मीर में, ठीक है। कब? फिफ्टीन एटी सिक्स में, चौदह अक्टूबर फिफ्टीन एटी सिक्स में कश्मीर में हो जाता है आपका मुगल्स का काम स्टार्ट, ठीक है भाई। मुगल्स जो हैं आपका पावर में कब से कब तक रहते हैं भाई? फिफ्टीन एटी सिक्स से लेके सेवनटीन फिफ्टी थ्री तक, क्लियर, ये आपने याद रखना है। फिफ्टीन एटी सेवन से लेके fifteen seventeen fifty two fifty three तक रहते हैं कौन आपके मुगल्स, ठीक है। अब मुगल एम्परर जो अकबर है वो कश्मीर को कर लेता है क्या भाई, कनकर करता है 1586 एडी में, ठीक है। मुगल कश्मीर में पावर में रहते हैं भाई अच्छे खासे लंबे टाइम तक, और मुगल्स का ही वो टाइम है जिस टाइम पे कश्मीर में पीस, जनरल पब्लिक वेलफेयर और प्रॉस्पेरिटी भी आती है, ठीक है, याद रखना ही आपने। इनके ही टाइम पे गार्डन्स बने, इनके ही टाइम पे अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स बनी, इनके ही टाइम पे विजिटर्स आए कश्मीर में, ठीक है, बहुत लार्ज नंबर में आए। मुगल्स का जो रूल हुआ करता था वो उनके गवर्नर्स के द्वारा किया जाता था, ठीक है। मुगल्स का रूल किसके द्वारा किया जाता था? गवर्नर्स के द्वारा किया जाता था, ठीक है भाई, याद रहेगा यहाँ तक। चलो अब चलते हैं मुगल्स के ऊपर, ठीक है। अब मुगल्स का क्या मैंने बोला, एनेक्स किसने किया? अकबर ने किया, ठीक है। बट इनका पहला गवर्नर कौन था, मैंने अभी आपको बताइए, गवर्नर्स के द्वारा राज किया जाता था यहाँ पे, तो पहला गवर्नर था इनका कासिम खान, ठीक है। अब गवर्नर के बारे में हमें बात करने की जरूरत नहीं है, जो इनके मेन रूलर्स हैं उनके ऊपर चलते हैं। पहला इंपॉर्टेंट रूलर आपके पास आ जाता है भाई अकबर, ठीक है। अकबर कश्मीर में एक ही बार विजिट करता है, ठीक है। अकबर जो है वो फर्स्ट टाइम विजिट करता है कश्मीर में, कब भाई आपको? जून 1589 में, ठीक है, जून 1589 में एक ही बार इसकी विजिट हुई है कश्मीर में, याद रखना है। इनके ही टाइम पे राजा टोडरमल, क्या राजा टोडरमल, इनको अपॉइंट किया जाता है एज अ फाइनेंस मिनिस्टर, जो इंट्रोड्यूस करते हैं यहाँ पे रेवेन्यू सेटलमेंट, मतलब कि टैक्स का काम दाम, काम दाम कौन देखेंगे? टोडरमल जी, ठीक है भाई। इनके ही टाइम पे इन्होंने बिल्ड कराया भाई क्या, हरी पर्वत, ठीक है, हरी पर्वत फोर्ट, कहाँ पे? श्रीनगर में। और श्रीनगर के हिल के साइड में ही इन्होंने एक सिटी फाउंड करी जिसका नाम था नगर नगोर, ओके, ये भी नाम याद रखना है, हरी पर्वत फोर्ट नगर नगोर किसने किया भाई? आपका अकबर ने किया, ठीक है, अकबर ने फाउंड किया। तो कश्मीर में फेमस मुगल्स के टाइम पे ब्यूटीफुल क्राफ्टमैनशिप और उनके लोगों में यहाँ जो आई थी वो अकबर के टाइम पे ही आए थे। अकबर के बाद कौन आता है भाई इनकी गद्दी पे? तो वो आते हैं इनके बेटे, दैट इज जहांगीर, ठीक है भाई, जहांगीर आते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इनकी जो थर्ड और लास्ट विजिट थी कश्मीर वैली में, ठीक है, तो वो किस किस के साथ इनकी हुई थी याद रखना। तो इनके साथ आए थे फादर जेरोम जेवियर, नाम याद रखना है, बिनोस्ट डी कियोस, और इनकी जो विजिट थी लद्दाख में, तो इनको जो ऑक्यूपाइड किया था मुगल फोर्सेस के द्वारा लद्दाख को भी, ठीक है। इस, इसी के टाइम पे इनकी विजिट जो थी उसमें मुगल फोर्सेस ने लद्दाख को भी ऑक्यूपाई कर लिया था, ठीक है, याद रखना है आपने ये, ठीक है। अकबर का हो गया भाई। टोडरमल को इन्होंने अपना फाइनेंस मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करा था, अपॉइंट किया था, जो अपना रेवेन्यू सेटलमेंट को देखता था, ठीक है, कश्मीर में, ठीक है, रेवेन्यू सेटलमेंट इन कश्मीर। हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखना है आपने अकबर के टाइम पे, वो क्या था आपके पास, that is Parbat revenue settlement system, ये कश्मीर में था आपका, ठीक है, पर्वत रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम, ठीक है। तो ये भी अकबर ने यहाँ पे कश्मीर में इंट्रोड्यूस करवाया था, जो कौन देखता था भाई आपका, टोडरमल देखता था। ये भी आपका अर्ली रेवेन्यू सिस्टम पे बेस्ड हुआ करता था, जो आपके वैली में इंप्लीमेंट हुआ था, ठीक है, पर्वत रेवेन्यू सिस्टम। तो ओके, अकबर क्लियर। नेक्स्ट आपके पास आता है भाई जहांगीर, ठीक है भाई, जहांगीर ये यहाँ पे आए थे आपके पास सोलह सौ छः के अक्रॉस, ठीक है। तो इनकी जो शादी होती है भाई वो नूर जहां से हुई, ठीक है। ये सेवरल टाइम यहाँ पे आए और हॉट समर्स के मंथ ये वैली में हुआ करते थे, ठीक है भाई। जहांगीर ने ही ले डाउन करा था आपके शालीमार बाग का जो शालीमार बाग जो आपकी पार्क है उसका जो स्टोन डाला गया था पहला, वो जहांगीर के द्वारा किया गया था, ठीक है। और नूर जहां इस इनकी जो मिसेज हैं, इनके एक भाई थे आसिफ खान, इनके द्वारा ही निशात गार्डन बनवाया गया। निशात गार्डन, शालीमार बागन या, गार्डन याद रखना है आपने, शालीमार, जहांगीर, निशात, आसिफ खान उनके साले के द्वारा, ठीक है। अच्छा बल और वेरीनाग स्प्रिंग्स ये भी यहाँ पे प्रेजेंट शेप्स जो दी थी वो भी जहांगीर ने दी थी, जहांगीर ने ही करवाया हुआ था ये सिस्टम भी, क्लियर है, याद रहेगा ये आपको। निशात गार्डन, शालीमार गार्डन ये आपके डल लेक के बैंक पे हैं, ठीक है भाई। अच्छा बल में और वेरीनाग में भी इन्होंने गार्डन्स बिल्ड करे थे, ठीक है भाई, क्लियर है। जहांगीर जो है ये आपकी लोगों की वेलफेयर के लिए आ, मीटिंग्स वगैरह भी रखा करते थे, जहाँ पे लोग आते थे इनको अपनी तकलीफ वगैरह बचा बताते थे और ये उनके सॉल्यूशंस भी दिया करते थे। इन्होंने अबॉलिश कर दिया था आपकी जो टैक्स सिस्टम था और उसके लिए उन्होंने स्टेप्स वगैरह भी उठाए थे ताकि जो आ, और आ, सती सती का सिस्टम था, इन्होंने सती के लिए भी आ, कुछ स्टेप्स उठाए थे। टैक्स टैक्स सिस्टम इन्होंने भी अबॉलिश किया था जहांगीर के टाइम पे, क्लियर है, याद रहेगा। चलो next important one is Shahjahan, ठीक है। शाहजहां कश्मीर में आए थे चार बार। कितनी बार आए थे भाई? चार बार। शाहजहां कौन है? जहांगीर के बेटे। 1628 में आते हैं ये भाई आ, रूल में, क्लियर, 1628 से एडी में, ठीक है। ये आर्ट के लवर थे, तो ये आर्ट के लवर थे काफी ज्यादा। चश्मे शाही गार्डन इन्होंने बिल्ड करवाया, ठीक है। इनके टाइम पे आ, किसके चश्मे शाही गार्डन इन्होंने बनाया था किसके द्वारा, याद रखना इनका एक गवर्नर, गवर्नर था अली मर्दान खान, उनके द्वारा बनवाया गया था शाहजहां जी के द्वारा चश्मे शाही गार्डन। क्लियर है, याद रखना है आपने। इनका बेटा जो था दारा शिकोह, इन्होंने बिल्ड करवाया था भाई परी महल, ठीक है, जो आपका डल लेक के साथ बॉर्डर करता है, और वो एक स्कूल है सूफिज्म का, ऑब्जर्वेटरी भी आप कह सकते हो। ये सीधी सीधी अगर मैं बताऊं तो ये दारा शिकोह ने परी महल में आपकी एक लाइब्रेरी टाइप बताई थी, जहां पे आप जाके आराम से इनकी काफ़ी सारी बुक्स थी। ये Dara Shikoh one of the great personality मानता हूं मैं मुगल डायनेस्टी के किसी को, कि भाई ये काफ़ी नॉलेज वाला बंदा था, ऐसे ही ऊट पटांग वाला आदमी नहीं था ये, ठीक है। तो चलो next important one is Aurangzeb. उसके बाद आ जाते हैं गद्दी पे कौन भाई, औरंगजेब। अब औरंगजेब के बारे में आपको क्या ही बोलना भाई, ठीक है। ये शाहजहां के बेटे थे, अ, 1658 एडी में आए, ठीक है। इनका जो रेन रहा यहाँ कश्मीर में, इनका जो दौर रहा कश्मीर में, उसको आप लोग कहते हैं period of revolt, anarchy and disorder. Clear है किसका, औरंगजेब का। क्लियर है, याद रखना। इनके टाइम पे फ्रेंच ट्रेवलर फ्रांसिस बर्नियर आए थे, ठीक है, फ्रांसिस बर्नियर। अब फ्रांसिस बर्नियर की बात माने तो, अ, इनके अकॉर्डिंग सिर्फ एक बार ही औरंगजेब कश्मीर में विजिट किया था, दैट इज 1665। ये किसने कहा था भाई, सि-, अ, फ्रांसिस बर्नियर ने, ठीक है। ये भी एक हिस्टोरियन थे, ये भी लिखा करते थे, ठीक है भाई। इसके औरंगजेब के बाद जो, अ, आपका मुगल सल्तनत थी वो थोड़ी सी, अ, इनकैपेबल होने लगी, थोड़ी सी कमज़ोर होना शुरू हो गई, ठीक है भाई। अब, अ, 1748 का टाइम आया, अफगान रूलर कौन, अफगान रूलर अहमद शाह अब्दाली अपने एक कमांडर को भेजते हैं। कौन भेजते हैं भाई, अहमद शाह अब्दाली अपने एक कमांडर को भेजते हैं, कहाँ पे, कश्मीर में, जिसका नाम होता है आपका अजमतुल्ला खान के कश्मीर को जाके कॉन्कर करो, बट वो फेल हो जाते हैं। अहमद शाह अब्दाली अपने, अ, बंदे को भेजते हैं, ठीक है, जिसका नाम होता है अजमतुल्ला खान। यहाँ पे वो क्या हो जाता है भाई, आपका फेल हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक समझ आई। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या हो जाती है जब वो फेल हो जाते हैं, तो अब मुगल के जो गवर्नर्स, मैंने आपको क्या बोला था, मुगल्स क्या है यहाँ पे गवर्नर्स के द्वारा, अ, काम लेते थे, ठीक है, गवर्नर्स के द्वारा रूल करवाते थे। अब जब ये मुगल की सल्तनत, अ, थोड़ा सा इनकैपेबल हो गई, वीक हो गई, तो मुगल के जो गवर्नर्स थे वो करप्ट हो गए, लोगों को लूट, लूटपाट लोगों को करनी स्टार्ट हो गई, यहाँ पे क्राइम्स बढ़ गए, यहाँ पे वायलेंस बढ़ गई। तो उस टाइम पे क्या होता है, दो कश्मीरी नोबलमैन होते हैं। कौन होते हैं भाई, दो कश्मीरी नोबलमैन होते हैं। क्या नाम है उनका, that is Mir Muqim Kand and Khwaja Zahir Didmari. Clear, Khwaja Zahir Didmari और मिहिर, अ, मुकीम कंत, इन दोनों ने जाके रिक्वेस्ट करी अहमद शाह अब्दाली को काबुल में, कहां पे, जो काबुल में था ये कमांडर था नादिर शाह का। अहमद, अहमद शाह अब्दाली को बोला भाई साहब आप आओ, ठीक है, हमारे कश्मीर में आके आप रूल करो और हमें मुगलों से बचाओ, ठीक है। इनको ये भनक तक ना थी कि जिनके पास ये गए हैं तो ये तो भाई साहब मुगल्स तो ये तो अभी जूस थे, अब तो जहां जिन जो जिनको ये बुला के लाए वो तो जहर हैं, अब इनको जहर का प्याला पीना पड़ रहा है, ठीक है। तो इनको ये पता नहीं था। तो ये जो दो कश्मीरी नोबल मैन थे ये आपके जाते हैं आपके कहाँ पे भाई, अहमद शाह अब्दाली के पास कि भाई साहब प्लीज़ थोड़ा सा कर लो, आओ यहाँ पे थोड़ा सा रूल वूल करो। तो इन्होंने भी बोला चलो ठीक है भाई। तो लाहौर में जाते हैं कब ये सेवनटीन फिफ्टी टू में कि आओ कश्मीर को कैप्चर करो। सेवनटीन फिफ्टी थ्री में अहमद शाह अब्दाली दोबारा से सेंड करता है अपने एक कमांडर को जिसका नाम होता है अब्दुल्ला खान इशाक अकासी। किसको भेजता है? अब्दुल्ला खान इश अब्दुल्ला खान इशाक अकासी, ठीक है। इनको भेजता है कि जाओ भाई मुगल्स को आ, हटा दो और अपना झंडा गाड़ के आओ, अफगान रूल शुरू करो। तो वो आ जाता है बंदा अब्दुल्ला अब्दुल्ला इकासी खान। तो यह यहाँ पे बैटल होती है भाई, कहाँ पे? शोपियां में। कहाँ पे होता है? यहाँ पे एक बैटल होती है शोपियां में, जहाँ पे अफगान जो हैं वो मुगल्स को हरा देते हैं और वहां से शुरू हो जाता है आपका अफगान का रूल। अब यहाँ पे अफगान का रूल शुरू हुआ ही होता है। अभी क्या होता है, अफगान का रूल शुरू हुआ ही होता है, बट इनको पता चलता है यार ये क्या बात हुई, ये तो बड़े क्रूल आदमी हैं, ये तो भाई मर्चेंट्स को हैरास कर रहे हैं, पीजेंट्स को यहाँ पे जीने नहीं दे रहे, यहाँ तो आतंक मचा दिया। अब जो है कश्मीरी लोगों ने बोला नहीं हमें तो मुगल जो एरा है वो वापस चाहिए। अब उनको लगा भाई साहब अफगान रूल से तो कश्मीर मुगल एरा अच्छा था, तो अब क्या चाहिए हमें भाई, मुगल रूलर दोबारा से लाओ। अब मुगल उस टाइम पे कौन था, आलमगीर टू, ठीक है, आलमगीर टू वहां पे रूलर होते, जो बेचारे कमजोर कुछ भी नहीं करते थे, चलो भाई बैठे हैं अब क्या करेंगे। तो अब ये क्या करते हैं भाई साहब, दोबारा से आलमगीर के साथ जाते हैं, ठीक है। कश्मीरी नोबल मैन एक और आते हैं अब्दुल हसन खान बाउडे, नाम याद रखना है, अब्दुल हसन खान बाउडे। ये जाते हैं आपका किसके पास, अब्दुल हसन खान बाउडे जाते हैं आलमगीर के साथ मिलके। इनका एक गवर्नर होता है सुख जीवन राम, ठीक है, सुख जीवन राम। इन दोनों ने मिलते हैं आपस में। ये गवर्नर जो अफगान के गवर्नर होते हैं कौन, मैंने आपको बताया था अब्दुल्ला खान आकासी। ये जो अब्दुल्ला खान आकासी है तो इसको ये मार देते हैं। क्या करते हैं भाई, अब्दुल्ला खान आकासी को मार देते हैं, ठीक है। कौन कौन मारता है भाई, आपको मैंने अभी बताया कौन, that is Abdul Hasan Khan Baude, और आलमगीर का गवर्नर होता है सुख जीवन राम। तो जब ये अफगान किसको मारते हैं और पांच महीने के लिए अफगान रूल खत्म कर देते हैं, ये पांच महीने तक फिर से मुगल राज आता है भाई, ठीक है, वैली में सिर्फ पांच महीने के लिए। तो पांच महीने का जैसे ही इनको सुख सुख जीवन राम सुख देते हैं तो उसके बाद फिर से अफगानी आ जाते हैं। अहमद शाह अब्दाली फिर से रिकॉन्कर्ड कर लेता है कश्मीर को, किसके द्वारा, that is Nooruddin, जो उनका गवर्नर होता है, नेक्स्ट गवर्नर उनका बन जाता है That is Nuruddin. Clear है? यहाँ पे अब अब्दाली का रूल हो गया है फुल फ्लेज शुरू कब से? 1762 से लेके, ओके 1762 से लेके 1819 तक, ठीक है 1819 तक। 1819 में आ जाता है आपका सिख रूल। क्लियर है भाई? चलो ठीक, यहाँ पे आ गया था स्टार्ट। जो दो नोबलमैन, कश्मीरी नोबलमैन थे आपकी, मीर मुकीम कंत और ख्वाजा जाहिर दिदमरी, इन्होंने अहमद शाह अब्दाली को बोला था कि भाई आओ, नादिर शाह के कमांडर हैं ये, इन्होंने बोला चलो ठीक है भाई हमें एक्सेप्ट है, और ये जाता है ऑक्यूपाई कर लेता है कश्मीर वैली को, जो आपकी बैटल होती है शोपियां में। ठीक है भाई, अफगान का फ्लैग यहाँ पे लहरा जाता है, अकबर का टाउन जो है नागौर वाला उनको हटा दिया जाता है। ठीक है, यहाँ से शुरू हो जाता है आपका अफगान पीरियड। और जो अफगान का पीरियड है इसको आप लोग darkest period in history of Kashmir कहते हैं। क्लियर, याद रखना, ये 67 इयर्स तक रूल करते हैं। पहला अफगान गवर्नर कौन था आपको पता ही है, अब्दुल्ला खान इसाक अकासी, जो यहाँ कश्मीर में आके पहले आपने मुगल रूलर को सेटल करता है। ठीक है, पठान रूल जो है आपका डार्केस्ट पीरियड कहा जाता है कश्मीर के हिस्ट्री का। ठीक है भाई, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो सूबेदार थे, जो गवर्नर्स थे किसके, आपके पठान और अफगान रूलर के, वो काफ़ी क्रूल थे लोगों के प्रति। उसके बाद लूटते थे अफगान के सोल्जर्स थे, वो लोगों के लूटते थे, लोग अपने घरों तक यहाँ सेफ नहीं थे। ठीक है, जब हो जाती है अब, अब्दाली की डेथ, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली की हो जाती है फिर डेथ कब, 1772 के आसपास। तो यहाँ पे जो आमिर्स होते हैं, याद रखना है आपने आमिर्स, ओके, ये वर्ड आपने याद रखना है। आमिर्स किसको बोलते थे भाई? सूबेदार। ओके, आमिर्स सूबेदार, आमिर्स आर सूबेदार। और उसके बाद जब ये इसकी डेथ हो जाती है तो आमिर जो सूबेदार है वो यहाँ पे चेंज होना रैपिडली शुरू हो गई, क्योंकि भाई एक करप्ट हो रहा है, दूसरा आ गया बोलता भाई तू खा रहा है मुझे भी खाने, तू खा रहा है मुझे भी खाने दे, तो वैसा काम होना यहाँ पे शुरू हो गया था। तो अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या हुई, 67 इयर्स तक अफगान ने रूल तो करा, बट इस 67 इयर्स में 28 सूबेदार चेंज किए इन्होंने। ठीक है, 67 इयर्स में 28 आपके सूबेदार यहाँ पे चेंज किए। सूबेदार जो थे यहाँ पे वर्स्ट सिचुएशन होना शुरू कर गई थे। कौन? जो आपके यहाँ के सूबेदार हुआ करते थे, वो यहाँ पे लोगों को रूट लूट रहे थे। और जो पठान रूल था वो कश्मीर में क्या किस आ, आ, से याद रखा गया कि भाई क्रूल रूलर्स। क्लियर, याद रखना है आपने, अफगान रूल जो थे आपके क्रूल रूलर्स के नाम पे कहा जाता है, क्रूल रूलर्स। ठीक है, लास्ट अफगान रूलर आपके पास आ जाता है भाई कौन? जब्बार खान। ओके, जब्बार खान। अब ये जो पठान और अफगान रूलर है ये खत्म कैसा होता है? अगेन दो कश्मीरी, ठीक है, फिर से दो कश्मीरी उठते हैं, वो बोलते हैं भाई साहब हो गया बहुत, अब हमें फिर से मदद लेनी पड़ेगी। तो अब ये किसकी मदद लेते हैं? दो कश्मीरी होते कौन है? पंडित बीरबल धर, पंडित राजा ककधर। ठीक, दो नाम याद रखना है आपने भाई, पंडित बीरबल धर okay, and Pandit Raja Kakdhar, ठीक है, राजा ककधर। ये जो दो बंदे थे ये दूसरे दो बंदों की तरह पछताए नहीं, जो मुगल्स को छोड़ के अफगान्स को लेने गए थे। इन्होंने, इन दोनों ने क्या किया भाई साहब, इनको लगा कश्मीर में हो रहा है बहुत ज़्यादा गलत, ये तो हमें ही मारे जा रहे हैं, हम तो अपने घरों में सेफ नहीं है। तो ये यहाँ पे आ, क्या करते हैं, जाते हैं कहाँ, लाहौर। कहाँ जाते हैं, लाहौर में जाते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं महाराजा रंजीत सिंह जी से कि आप आइए कश्मीर पे रूल कीजिए और हमें यहाँ से ये अफगानों से, ये जो क्रूल हैं, ये जो डार्केस्ट एरा है कश्मीर का, इससे मुक्ति दिलवाइए हमें भाई, ठीक है। तो इन्होंने बोला चलो ठीक है भाई, हम कुछ करते हैं आपका प्रबंध, ठीक है। तो लास्ट अफगान रूलर आपका हो जाता है जब्बर खान। उसके बाद आपके पास रंजीत सिंह जी का रूल आ जाता है, जो आपका कश्मीर को ऑक्यूपाई कर लेते हैं कब, 1819 में। और ये पार्ट हो जाता है आपका लाहौर दरबार का। यहाँ पे आपका 500 साल पुराना मुस्लिम रूल जो है कश्मीर में खत्म हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक थी हमारी कहानी अपने मिडियल हिस्ट्री ऑफ कश्मीर, जो हमने खत्म कर दी है आपकी किसके ऊपर भाई, दैट इज यस. अब यहाँ से अफगान का किस्सा हो गया खत्म। इफ अफगान जो थे आपको पता है darkest period in history of Kashmir कहा जाता है, तो यहाँ से इनको खत्म करके रंजीत सिंह जी का चैप्टर हो गया खत्म, स्टार्ट। रंजीत सिंह का खत्म नहीं, रंजीत सिंह साहब का तो अभी काम हुआ है शुरू। अभी treaty, treaty of Lahore, treaty of Amritsar, sale of Kashmir, Nanak Shahi, ये सभी चीज़ें अभी हमने नेक्स्ट सेशन में देखनी है। और नेक्स्ट सेशन में हमारी जो हिस्ट्री है कश्मीर की वो हम लोग फुल फ्लेज तरीके से ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। पंडित बीरबल धर, राजा चकधर, ये गए महाराजा रंजीत सिंह जी के पास और रंजीत सिंह जी ने तीस हजार सिख सोल्जर्स, कितने, तीस हजार सिख सोल्जर्स भेजे यहाँ पे कि भाई ठीक है आप लोग जाइए और अफगान आर्मी को हरा के अपना जो सिख रूल है वो एस्टेब्लिश कर लो। और 1819 में सिख रूल हो जाता है एस्टेब्लिश। और नेक्स्ट सेशन में हम लोग देखेंगे सिख रूल के बारे में कि कैसे आ, सिख रूल आया कश्मीर में और कैसे कैसे लाहौर दरबार हुआ, दीवान मोतीराम कौन थे जो पहले गवर्नर थे, बाकी सारी चीज़ें हम लोग अच्छे से कनेक्ट करके पढ़ेंगे। यहाँ तक कोई डाउट है तो भाई आप लोग पूछ लीजिएगा, कोई डायनेस्टी ऐसी हो जो आपको समझ ना आई हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा। बाकी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट सेक्शन में जितने मेरे सेशन हैं आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है, बहुत ज़्यादा आप लोग मोटिवेट कर रहे हो मुझे, तो ऐसे ही आपको सेशन मिलते रहेंगे भाई, ठीक है। Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा डेली पीडीएफ के लिए और एमसीक्यू क्विज भी हम लोग डेली करते हैं वहाँ पे। बाकी ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, ये भी आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी अच्छा लगे तो ज्वाइन कर लीजिएगा, ना लगे तो आपकी मर्जी भाई, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, उससे थोड़ा सा मोटिवेट हो जाता हूँ मैं भी और आपके लिए ऐसी हेल्पफुल और फ्रूटफुल सेशंस बनाने का मन करता है भाई, ठीक है। और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर देना और वीडियो आपको कैसे लगी फीडबैक ज़रूर दे देना भाई, ठीक है। तो बाकी मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक आप पढ़ते रहें, खुश रहें। God bless you, keep learning, keep sharing.